What's up guys, I hope you are doing well. I am Veer, welcome to Study Lover family. तो सुबह के चार बज गए, उठ जाओ मेरे शेरों, आग लगा दो। आग लगा दो का मतलब है पढ़ाई कर दो अब जमकर। देखिए अच्छे से एंजॉय कर लिया है, अब शानदार तरीके से लग जाओ अपनी पढ़ाई को लेकर। ओके, बिल्कुल डेडिकेटेड होकर किसी भी तरीके से कहीं पर भी जरा सी भी किसी भी प्रकार की कमी नहीं रहनी चाहिए अब। ओके, इस तरीके से अब आप लोगों को लगना है शानदार तरीके से बिल्कुल। और जो जोश रहना चाहिए वो मॉर्निंग से ही हाई रहना चाहिए। अगर मॉर्निंग से जोश हाई रहेगा तभी शाम तक टिक पाओगे, वरना बीच में ही क्लीन बोल्ड हो जाओगे। तो क्लीन बोल्ड होने से बचना है तो स्टार्टिंग से अपना जोश हाई रखिए। और वो कैसे होगा, अपना शेड्यूल को मॉर्निंग से ही अच्छे से फॉलो करना स्टार्ट करो, शाम तक आते आते आप लोगों का काम कंप्लीट हो जाएगा और आप लोगों के अंदर कॉन्फिडेंस आना स्टार्ट हो जाता है। जो फर्स्ट टाइम लेक्चर को देख रहे हैं उनको बता दूं, यहाँ पर तीन वीडियो आप लोगों को डेली देखने को मिलती है। Nano Magazine यानी कि PIB वगैरह अलग अलग न्यूज़पेपर के आर्टिकल डिस्कस किए जाते हैं साढ़े आठ बजे एग्जैक्ट। The hindu newspaper morning में सेवन थर्टी, और यहाँ पर जो ये UPSC के जो क्वेश्चन है ये आप लोगों को फोर ए एम, जो कि शाम से लेकर मॉर्निंग से लेकर इवनिंग तक का आप लोगों का पूरा पैकेज है जिसको आप लोग एंजॉय कर सकते हैं। तो आइए सबसे पहले क्वेश्चन का आंसर देखते हैं जो कल आप लोगों से पूछा गया था। ये था जर्दालू मैंगो, यानी कि जो जर्दालू आम है ये काफी सही तरीके का एक आम माना जाता है। लगभग हमारी कंट्री में जो 40 वीवीआईपी हैं उनके लिए यहाँ पर ये आम भेजे जाते हैं बिहार के द्वारा, यानी कि काफी इंपॉर्टेंट यहाँ पर इस आम को आप लोग बोल सकते हैं। इसको जीआई का टैग दिया गया 2018 में और ये एक फूड स्टफ के अंदर आता है और बिहार से बिलोंग करता है ये पर्टिकुलर आर्टिकल। जीआई टैग अगर दिया जा रहा है तो इसका मतलब और अच्छे लेवल पर इसको रिकॉग्नाइज किया जा रहा है। वैसे भी इसकी काफी इंपॉर्टेंस है, खासकर जो बिहार में रहते हैं उनको पता होगा इसके बारे में। कुछ चीजें टेस्ट की वजह से और कुछ चीजें किसी यूनिक पर्टिकुलर कैरेक्टर की वजह से जानी जाती हैं, तो उन्हीं में से ये एक है। इसी तरीके से जो आज आप लोगों का क्वेश्चन है यहाँ पर, ये जीआई टैग का फर्स्ट क्वेश्चन आप लोग देखते हैं आज का, ये है मगही पान। जाकर इसके बारे में डिस्कस कीजिएगा, देखिएगा कहां पर ये है, किस राज्य में है, कब इसको रजिस्टर किया गया और ये कौन से टाइप के ये स्ट्रक्चर में आता है, ये आप लोगों को देखना है। ये भी काफी फेमस है, देखा होगा कुछ दिनों पहले न्यूज में थे अनुष्का शर्मा या फिर शाहरुख खान, उसके साथ में दोनों ने मिलकर यहाँ पर ये जाकर माघी पान खाया था। तो किस पर्टिकुलर एरिया में पाया जाता है, बीटल वाइन के नाम से भी इसको पुकारा जाता है। तो कोई भी ऑप्शन हो, दोनों के माइंड, आप लोगों के माइंड में कोई कंफ्यूजन होना चाहिए, दोनों ही सही आंसर है यहाँ पर। ओके, तो आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है जो आज का, यह है इंग्लिश एजुकेशन को लेकर हिस्ट्री का क्वेश्चन है। 2018 के UPSC के प्रीलिम्स में पूछा गया है। सबसे पहले बात की जा रही है चार्टर एक्ट 1813, यानी कि जो इंट्रोड्यूस किया गया था ये इंग्लिश एजुकेशन हमारी कंट्री में, वो चार्टर एक्ट 1813 के साथ में इंट्रोड्यूस किया गया था। या फिर आप लोग बोल सकते हैं कि जो यहाँ पर ये ऑप्शन दे रखे हैं इनके द्वारा एक नींव रखी गई इंग्लिश एजुकेशन की। ठीक है, तो पहला बोला गया चार, चार, चार्टर एक्ट 1813, दूसरा बोला गया general committee of public of public instruction, तो ये बोला गया। तीसरा बोला गया ओरिएंटलिस्ट और एंग्लिस्ट, तो ये जो यहाँ पे थे, ये इसकी जो कंट्रोवर्सी थी उसके बारे में बात की जा रही है। तो आखिर कौन सा इसमें से ऑप्शन सही है, तो डिटेल में इसको डिस्कस करता हूं, थोड़ा ध्यान से सुनिएगा।
सबसे पहला क्वेश्चन यहाँ पर ये बनता है, आखिर इंग्लिश एजुकेशन की जरूरत क्या पड़ गई? जब यहाँ पर सब कुछ चल जा रहा था आराम से, तो इंग्लिश एजुकेशन की क्या जरूरत पड़ गई? देखिए, इंग्लिश कंपनी को काम करना है, उनकी लैंग्वेज इंग्लिश है, तो इंग्लिश में काम कराने के लिए उनको हमारी कंट्री में कुछ ऐसे लोग चाहिए जो कि उनके एडमिनिस्ट्रेशन को एक तरीके से इंग्लिश में आगे लेकर चल सकें, जिसको वो अंडरस्टैंड करा सके, आसान, आसानी से बातें कर सकें। तो बेस बनाने के लिए, कनेक्ट होने के लिए लोगों के साथ में इंग्लिश एजुकेशन यहाँ पर होना जरूरी था। तो इसलिए इंग्लिश एजुकेशन को इंट्रोड्यूस करने की बात की गई। और इनडायरेक्ट वे में वो चाहते क्या थे, वो चाहते थे कि यहाँ पर जो ब्राउन चमड़ी या फिर जो हम लोग हैं, हमारे अंदर दिखने के लिए तो हम लोग इंडियन दिखे, पर लेकिन अंदर से आप लोगों को वो ये चाहते थे कि अंदर से हम लोग जो रहे वो अंग्रेज रहे। बिल्कुल ऐसे जैसे अभी आमिर खान की एक मूवी आई थी जो कि ठग वाली मूवी थी, यानी ठग्स ऑफ हिंदुस्तान, बिल्कुल आमिर खान जैसा करेक्टर चाहिए था इनको एक तरीके से देखा जाए तो। अगर सबसे पहले फर्स्ट ऑप्शन की बात करें तो चार्टर एक्ट 1813 का नाम आप लोगों ने सुना होगा। ये मैंने भी कई बार आप लोगों को न्यूज़पेपर के डिस्कशन में भी पढ़ा है इसके बारे में, कई बार जब बीच में पॉइंट आ जाता है या फिर कोई क्वेश्चन आप लोगों से पास्ट में पूछा है तो यहां पर मैंने आप लोगों को बताया था 1813 की बात की जा रही है यहां पर, तो यानी कि एक एक तो दोनों वन है, इसका मतलब वन लाख रुपी एजुकेशन के लिए फर्स्ट टाइम हमारी कंट्री में दी गई थी। उससे पहले एजुकेशन पर कोई फोकस ही नहीं दिया गया था। तो पहली स्टेटमेंट सही है। दूसरी स्टेटमेंट में यह बोला गया है कि general committee on public public instruction, तो ये देखने को मिली यहाँ पर ताकि किस तरीके से एजुकेशन को आगे लेकर चलना है उसको यहाँ पर देखा जा सके। और मैकाले इसके चेयरमैन थे, आप लोगों ने कई बार नाम भी सुना होगा। थोड़ा सा डिटेल में यहाँ पर जान लेते हैं इसके बारे में। लॉर्ड मैकाले का नाम आप लोगों ने सुना होगा। दस मेंबर की कमेटी थी जो सेटअप की गई थी इसी के पॉइंट ऑफ व्यू से, ताकि यहाँ पर एक लाख रुपए जो दिए हैं उसको कैसे इन्वेस्ट किया जा सके हमारी कंट्री में एजुकेशन सिस्टम को आगे बढ़ाने के लिए। और देखिए अगर बात करें 1793 से लेकर 1813 तक के बीच की अगर बात करते हैं आप लोग, इस टाइम पर किसी भी मिशनरी को हमारी कंट्री में एजुकेशन को इंप्लीमेंट करने के लिए अलाउ नहीं किया गया था, ताकि यहां पर लोगों को इन्फ्लुएंस न किया जा सके और यहां पर आसानी से जो ईस्ट इंडिया कंपनी थी वो अपना एस्टेब्लिशमेंट कर सके। तो ये पंगा स्टार्टिंग में देखने को मिला। फिर जैसे जैसे आगे बढ़े तो फिर इनको जरूरत हुई और फिर यहाँ पर इसको ओपन कर दिया। तो 1813 के बाद में ओपन किया गया, फिर वन लाख यहाँ पर इसके लिए रुपी दी गई। और फिर यहाँ पर कॉन्ट्रोवर्सी ये निकल कर आई कि किस फॉर्म में आप लोगों को यहाँ पर एजुकेशन प्रोवाइड करानी है, इंग्लिश फॉर्म में करानी है या फिर आप लोगों को यहाँ पर लोकल अरबिक या फिर उर्दू या फिर हिंदी, ये सब चीजें यूज कर कर आप लोगों को जो क्लासिकल लैंग्वेज है उस फॉर्म में करानी है। तो ये भी इसी सिस्टम के थ्रू यहाँ पर कंट्रोवर्सी निकल कर आई। लॉर्ड मैकाले की अगर माने तो लॉर्ड मैकाले का एक अलग व्यू था इसको लेकर। इन्होंने इंग्लिश एजुकेशन को मीडियम बनाने की बात की यहाँ पर और इसी को बोला कि यही बेस्ट प्रैक्टिस है, इसी को हम लोगों को फॉलो कर कर चलना चाहिए। तो तीनों ही यहाँ पर ये स्टेटमेंट रिलेटेड है हमारी कंट्री में जो इंट्रोडक्शन हुआ इंग्लिश एजुकेशन का, ठीक है। तो लॉर्ड मैकाले कभी याद रखना है, ये कमेटी के चेयरमैन हुआ करते थे। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट जो क्वेश्चन यहाँ पर निकल कर आ रहा है, ये बात करें आर्टिफिशियल लेक के बारे में। आर्टिफिशियल लेक वो लेक होती है जो खुद इंसानों के द्वारा बनाई जाती है। तो ये अलग अलग यहाँ पर है कि इनमें से कौन सी आर्टिफिशियल लेक है, ये आप लोगों को बताना है।
आप लोग अपना आंसर दीजिए और उसके बाद में फिर आंसर देखिएगा आप लोग यहाँ पर। तो आंसर है इसका ए, यहाँ पर यह है कोडाईकनाल लेक। कोडाईकनाल लेक यहाँ पर ये एक तरीके की स्टार फिश टाइप की, यानी कि आप लोगों को जब शेप इसकी दिखाऊंगा तो ये आप लोगों को स्टार फिश जैसी शेप आप लोगों को इसकी नजर आएगी, यानी कि कुछ ऐसी शेप आप लोगों को यहाँ पर इसकी देखने को मिलेगी, जो कि यहाँ पर हम लोग इसकी बात कर रहे हैं। और इसी के साथ में पालानी हिल्स जो है यहाँ पर तमिलनाडु के अंदर, वहां पर ये बनाई गई, जो कि एक मैन मेड लेक है। तो इसलिए यहाँ पर ये जो इसको आप लोग देखेंगे तो इसका आंसर क्या हो गया यहाँ पर, इसका आंसर ए हो गया। एक बार आप लोग इसका स्ट्रक्चर देख लीजिए, कुछ ऐसा, ये देखिए यहाँ पर स्टार टाइप का है, ठीक है, ये देखिए आप लोगों के सामने यहाँ पर, तो ये पर्टिकुलर है, इस तरीके से यहाँ पर क्वेश्चन कई बार बन जाता है। तो इसका आंसर ए हो गया और ये भी UPSC 2018 के प्रीलिम्स में पूछा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यहाँ पर बात की जा रही है प्रधानमंत्री कौशल योजना के बारे में। तो ये जो प्रधानमंत्री कौशल योजना है किस मिनिस्ट्री के द्वारा इंप्लीमेंट की गई, पहला। दूसरा इसका एम क्या है, एम जो बोला जा रहा है यहाँ पर ये स्किल ट्रेनिंग और एंटरप्रेन्योरशिप और फाइनेंशियल और डिजिटल लिटरेसी के बारे में है, तो क्या सही है। तीसरा यहाँ पर बोला जा रहा है कि अनरेगुलेटेड सेक्टर में जो वर्कर हैं उनको कहीं ना कहीं एक अच्छी क्वालिटी लाइफ देने के लिए एक जॉब उनको मिल जाए, उसके बारे में फोकस देकर चलती है। तो कौन सी स्टेटमेंट यहाँ पर सही है, तो आइए नजर डालते हैं। आंसर हो गया सी, यानी कि यहाँ पर पहली स्टेटमेंट ओनली गलत है, क्योंकि जो मिनिस्ट्री है वो है स्किल डेवलपमेंट एंड एंटरप्रेन्योरशिप, और वहां पर क्या बोला गया ऊपर, ऊपर बोला गया यहाँ पर मिनिस्ट्री है लेबर एंड एम्प्लॉयमेंट। तो देखिए असलियत में तो मिनिस्ट्री ही देखने को मिल रही है, पर लेकिन है दूसरी, तो कंफ्यूजन, कंफ्यूजिंग स्टेटमेंट आप लोगों को देखने को मिलेगी। बाकी की दोनों स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। यहाँ पर ये लिटरेसी, डिजिटल लिटरेसी, फाइनेंशियल या फिर एंटरप्रेन्योरशिप या फिर सॉफ्ट स्किल के बारे में बात करते हैं, और अनरेगुलेटेड सेक्टर जो है खासकर उसके ऊपर काफी फोकस इसके द्वारा दिया गया। तो आंसर यहाँ पर सी हो गया। बाकी कुछ एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन, 2015 में इसको स्टार्ट किया गया, स्किल डेवलपमेंट का काम है और आज तक भी ये एक्टिव है, ठीक है, तो ये भी आप लोग याद रखते हैं। इसी के साथ में आरपीएल यानी कि रिकॉग्नाइज ऑफ प्रीवियर लर्निंग का सर्टिफिकेट भी यहाँ पर इसके द्वारा दिया जाता है, ताकि उसको यूटिलाइज करके आगे और आसानी से जॉब वगैरह प्रोवाइड कराई जा सके जिस पर्सन के द्वारा यहाँ पर ये स्किल ट्रेनिंग इसके तहत ली गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन हिस्ट्री का है और ये भी रिसेंटली पूछा गया अभी एग्जाम में, जो कि 2018 के प्रीलिम्स में 1920 में कौन सी ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा नाम चेंज किया गया था, ठीक है, क्या नाम चेंज किया था यहाँ पर, स्वराज्य सभा। तो ये आप लोगों को बताना है, उसका नाम आप लोगों से पूछा जा रहा है। तो यहाँ पर सारे ऑप्शन आप लोगों के सामने है। पहला है यहाँ पर all India home rule league, दूसरा है यहाँ पर हिंदू महासभा, तीसरा है south India liberation liberation federation, और यहाँ पर यह है the servant of the society, ठीक है ना, तो servants of the Indian society. तो आइए आंसर देख लेते हैं। आंसर है इसका ए। ए आंसर यहाँ पर यह है इंडियन होम रूल मूवमेंट जो कि स्टार्ट किया गया था और खासकर दो साल चला ये 1916 से लेकर 18 तक। और दो इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी जो कि बहुत फ्रीक्वेंटली पूछा जाता है, एक तो थी एनी बेसेंट और दूसरे थे यहाँ पर ये बाल गंगाधर तिलक, जो कि इसको चलाने वाले थे आगे फॉरवर्ड ब्लॉक फॉरवर्ड लेवल पर। और ये एक तरीके से आयरलैंड में होम रूल लीग जो मूवमेंट स्टार्ट किया गया था उसी से इंस्पायर था। तो फ्यूचर में ये भी क्वेश्चन आप लोगों से पूछा जा सकता है। 1920 में all India home rule league जो था नाम चेंज कर कर यहाँ पर ये स्वराज्य सभा इसका कर दिया गया। और गांधी जी के द्वारा भी जो किताब लिखी गई है हिंद स्वराज्य या फिर इंडियन होम रूल, तो ये कंपोज की गई 1909 में। इसके बारे में भी आप लोग आइडिया रखते हैं। तो ये फर्स्ट इंपॉर्टेंट वर्क था इससे रिलेटेड। तो गांधी जी भी कनेक्टेड है और गांधी जी की 150वीं बर्थ एनिवर्सरी है, तो ऐसे भी ऐसे क्वेश्चन बनने के चांसेस काफी है हिस्ट्री से कनेक्ट कर कर। आगे चलता हूं, आंसर हो गया आप लोगों का यहाँ पर ए, ये हो गया आंसर। आगे बढ़ते हैं।
फैक्चुअल क्वेश्चन है और डायरेक्ट क्वेश्चन है। सबसे पहले यहाँ पर इवेंट के बारे में पूछा गया है कि कौन सा इवेंट सबसे पहले हुआ है, अर्लीस्ट हैपन कौन सा इवेंट है यहाँ पर। सबसे पहले बात की जा रही है स्वामी दयानंद स्टेब्लिश किया आर्य समाज, तो ये डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि आर्य समाज किसके द्वारा स्टेब्लिश किया गया, तो स्वामी दयानंद के द्वारा। दीन बंधु मित्रा के द्वारा लिखा गया नील दर्पण, तो ये भी पूछा जा सकता है किसके द्वारा लिखा गया, तो दीनबंधु मित्रा के द्वारा लिखा गया। बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय या फिर चटर्जी भी कई बार बोल देते हैं, आनंद मठ इनके द्वारा लिखा गया, ये कब लिखा गया। सत्येंद्र नाथ टैगोर ये फर्स्ट इंडियन बने जो कि इंडियन सिविल सर्विसेज एग्जामिनेशन को क्लियर करने वाले थे। काफी टफ माना जाता था उस टाइम पर, क्योंकि सिचुएशन कुछ ऐसी रख रखी थी कि ताकि कोई भी इंडियन वहां पे न जा सके। तो कौन कौन सा कब हुआ, सबसे पहले यहाँ पर बात की जा रही है, ये है दीनबंधु मित्रा, ये नील दर्पण आप लोग जानिएगा इसके बारे में। तो ये 1800, ये लिखी गई यहाँ पर 1858 से 1859 तक का ड्यूरेशन था यहाँ पर। सत्येंद्र नाथ टैगोर जो फर्स्ट सिविल सर्वेंट बने ये 1863 यानी कि दूसरे नंबर पर ये है। स्वामी दयानंद जो स्टेब्लिश किया आर्य समाज ये 1875, 1875, तो ये है बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय। ये आनंद मठ लिखा गया, ये है 1882, ठीक है। तो ये एक तरीके से अभी तो पूछा गया कौन सा पहले हुआ, बाकी ये भी आ सकता है कि ऊपर से नीचे तक घटते हुए या फिर बढ़ते हुए क्रम में इनको लगाओ, तो ऐसे भी क्वेश्चन इसका फ्यूचर में आप लोगों से पूछा जा सकता है, तो कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। आगे बढ़ता हूं, तो आंसर हो गया आप लोगों के सामने बी। क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट है, यहाँ पर जियोग्राफी के बारे में बात की जा रहा है, ये इस तरह के क्वेश्चन आप लोगों से पूछे जाते हैं और 2018 के प्रीलिम्स में ये पूछा भी गया है और फ्यूचर में भी इससे रिलेटेड क्वेश्चन बन सकते हैं। पहले बोला जा रहा है कि जब यहाँ पर है, यहाँ पर हैवी सैंड माइनिंग की जाती है, यानी कि जो नदियां होती है उनके नीचे जो रेता रहता है, यानी कि जो रेत बोलते हैं आप लोग या सैंड बोलते हैं, उसको जब उठाया जाता है तो यहाँ से किस तरीके की इंपैक्ट डालता है वो अलग अलग लेवल पर, तो डिक्रीज होती है इसकी वजह से सैलिनिटी इन रिवर। अगर आप लोग एक गिलास में नमक रखिए, ठीक है ना, और नमक को चम्मच से नीचे से उठाने की कोशिश कीजिए, यानी कि मान लीजिए ये गिलास है, इसमें पानी भर दिया और यहाँ पर नमक बैठा हुआ है और चम्मच लेकर आइए और इस नमक को यहाँ से उठाने की कोशिश कीजिए, तो क्या सैलिनिटी कम होगी या बढ़ेगी? सीधी सी बात है, निकालेंगे तो बढ़ेगी, तो सैलिनिटी बढ़ती हुई नजर आएगी। Pollution of the ground water, इसकी वजह से कई बार ग्राउंड वाटर जो होता है वो भी पॉल्यूट हो जाता है और वाटर टेबल पर भी इसका इंपैक्ट पड़ता है। वाटर टेबल इसकी वजह से कम होती है, क्यों? क्योंकि जैसे यहाँ पर ये रेत होता है, आप लोगों ने सुना होगा यहाँ पर सैंड जो होता है अगर पानी डालेंगे तो एकदम सोख लेता है, तो अगर वहां से ये हट जाएगा तो जिसकी वजह से जो वाटर टेबल रिचार्ज होती है वो भी कहीं ना कहीं कम होनी स्टार्ट हो जाएगी, तो ये भी इंपैक्ट देखने को मिलेगा। तो ये डिक्रीज की जगह इंक्रीज होगा, यानी कि फर्स्ट स्टेटमेंट यहाँ पर गलत होगी, बाकी दोनों स्टेटमेंट यहाँ पर सही है। तो आंसर क्या हो गया इस तरीके से आप लोग देखेंगे, आंसर हो गया इसका बी। और हाँ, ये भी पढ़ लिया कीजिए कि क्या पूछ रहा है यहाँ पर, करेक्ट पूछ रहा है या इनकरेक्ट पूछ रहा है, वो भी आप लोग ध्यान रखा कीजिए थोड़ा। तो बी हो गया, आगे बढ़ता हूँ। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, ये भी यहाँ पर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, काफी बात की जा रही है सोइल के बारे में। आप लोगों को एक तो बात पता होनी चाहिए, देखिए जो मिट्टी होती है ना वो आसानी से नहीं बनती है, बहुत लंबे समय तक जो प्रक्रिया चली उसके बाद में आज के में जो मिट्टी देखने को मिलती है जिसमें हम लोग अपनी खेती करते हैं वो तब जाकर यहाँ पर बनी।
काफी लंबे समय तक यहाँ पर ये एक प्रोसीजर चला, यानी कि पृथ्वी जो हमारी बनी उसके बाद में वो मिट्टी ऐसी हुई यहाँ पर। तो ये जो मिट्टी है इसमें काफी कंटेंट आप लोगों को देखने को मिलता है। तो बोला जा रहा है जो ऑर्गेनिक मैटर होते हैं यानी कि घास फूस जो पत्तियां यहाँ पर मिट्टी के अंदर मिली होती है उसकी बात की जा रही है। तो कौन सी स्टेटमेंट सही है? पहले बोला जा रहा है कि अगर ऑर्गेनिक कंटेंट यानी कि घास फूस अगर मिट्टी के अंदर ज्यादा मिला हुआ है तो उसकी वजह से जो यहाँ पर जो इसकी पानी होल्ड करने की कैपेसिटी है वो रिड्यूस हो जाती है। तो ऐसा कुछ है, एक साइड में तो आप लोग सूखी मिट्टी लेंगे, एक साइड में इसमें घास फूस मिला होगा, सब कुछ मिक्स है, वो वाली जो मिट्टी होगी तो लंबे समय तक पानी को वो होल्ड कर पाएगी। नॉर्मल मिट्टी रहेगी वो जल्दी सूख जाएगी, पर जिसमें दलदल आप लोगों ने सुना होगा नॉर्मली, ठीक है ना, तो उसमें मैक्सिमम यही कंटेंट मिले होते हैं। तो इस तरीके का थोड़ा आप लोग इसको आइडिया रख सकते हैं, ठीक है। तो आप लोगों से इस तरीके से क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो ये रिड्यूस नहीं करेगा, यहाँ पर इसको बढ़ाएगा, और यानी कि स्टेटमेंट यहाँ पर गलत हो गई। दूसरा बोला है कि सोइल जो है वो कोई रोल प्ले नहीं करती है सल्फर साइकिल। सल्फर की जब हम लोग बात करते हैं तो सोइल के अंदर जो भी ऑर्गेनिज्म पाए जाते हैं उनके अंदर सल्फर आप लोगों को देखने को मिलता है। नाइट्रोजन, फास्फोरस और सल्फर ये रिक्वायर्ड कंपोनेंट है, इनके बिना काम नहीं चलेगा। तो सोइल की बात आती है तो सल्फर तो वहां पर आप लोगों को देखने को ही मिलेगा, यहाँ पर ऐसी बात नहीं है यहाँ पर। तो इस तरीके से ये गलत हो गया यहाँ पर। नेक्स्ट यहाँ पर बोला गया कि इरिगेशन अगर करते हैं over the period of time तो ये salinization salinization of some agriculture land को सेलिनिटी बढ़ाता है इसकी, तो ये आप लोग बोल सकते हैं। देखिए क्या होता है, जैसे जैसे आप लोग खेत में पानी चलाते हैं तो उसकी वजह से क्या होता है, कई बार वो पानी रिसने लगता है, यानी कि एक एक एरिया से जाकर दूसरे एरिया में बहने लगता है, और उसकी वजह से जो एक तरीके से जो जो एक तरीके से वो बना कि ज्यादा पानी देने से भी यहाँ पर जो खेतों के अंदर की जो शक्ति है एक तरीके से वो कम हो जाती है। तो उसका रीजन यही माना जाता है कि देखिए इसकी वजह से ओवर द पीरियड अगर आप लोग ये देते हैं तो इसकी वजह से सेलिनिटी वहां पर बढ़ती रहती है। इसीलिए आप लोगों ने कई बार सुना होगा कि मिट्टी में कुछ और कई सारी चीजें बनाई जाती है उसकी उर्वरक बढ़ाने के लिए, खासकर जिन रेत जिन एरिया में जो खेतों में मिट्टी यानी कि जो रेत वगैरह है वो ज्यादा पाया जाता है इस तरीके का, तो खासकर उसको कम करने के लिए कई तरीके के प्रोडक्ट उसमें मिलाए जाते हैं। और इनमें से आप लोग ऑर्गेनिक मैटर भी अगर यहाँ पर मिला दिया जाए तो ये भी इसमें बहुत बड़ा रोल प्ले करते हैं। तो लास्ट स्टेटमेंट यहाँ पर सही है अगर देखा जाए तो, बाकी की दोनों स्टेटमेंट ऊपर की यहाँ पर गलत हो गई, ठीक है। तो ये क्या हो गया आंसर, आंसर हो गया इसका बी। तो देखिए थोड़ा सा आप लोगों को एक्स्ट्रा नॉलेज होनी चाहिए अगर क्वेश्चन को अच्छे से अटेम्प्ट आप लोगों को करना है तो। इसलिए मैं बोलता हूँ पहले UPSC के पुराने क्वेश्चन पेपर आप लोग उठाकर देखिए, उसके बाद में आप लोग देखिए कहां पर कमी है, तभी आप लोग अच्छे से क्वेश्चन को अटेम्प्ट एग्जामिनेशन हॉल में कर पाएंगे। आगे चलता हूं, इसमें यहां पर बात की जा रही है जो partnership for action on green economy, यानी कि ग्रीन इकोनॉमी को यहां पर किस तरीके से लेकर आगे चला जाए उसके लिए जो पार्टनरशिप है यूएन मैकेनिज्म की वो असिस्टेड की गई अलग अलग कंट्रीज के द्वारा। तो कौन सी यहां पर कॉन्फ्रेंस हुई जिसके अंदर यहां पर ये ये ऊपर निकल कर आई, यानी कि जिसके यहां पर इसको सपोर्ट किया गया, तो ये है आप लोगों के सामने क्वेश्चन। सबसे पहले यहां पर बोला जा रहा है अर्थ समिट हुई सस्टेनेबल डेवलपमेंट की 2002 में जोहान्सबर्ग में। दूसरा बोला गया United Nation Conference on Sustainable Development 2012 में रियो डी जेनेरियो में। इसके अलावा यहां पर बोला जा रहा है United Nation Framework Convention on Climate Change 2015 में पेरिस में, और वर्ल्ड सस्टेनेबल डेवलपमेंट समिट 2016 in New Delhi. तो कौन सा है इसका आंसर? तो इसका आंसर है बी, यानी कि 2012 में दो रियो में जो जो यहाँ पर ये United Nation Conference on Sustainable Development हुई थी ब्राजील के अंदर, तब यहाँ पर ये बात की गई, ठीक है। तो इसके बारे में आप लोग हल्का सा आइडिया रख सकते हैं। फ्यूचर इसमें बोला गया था, यहाँ पर जो कॉन्फ्रेंस थी आउटकम जो डॉक्यूमेंट निकल के आया उसको बोला गया द फ्यूचर वी वांट, यानी कि कैसा फ्यूचर हम लोग को चाहिए, खासकर हमारी इकोनॉमी कैसी होनी चाहिए और किस तरीके से हम लोग को आगे काम करना है। उसी के चलते यहाँ पर ये पेज ये क्रिएट किया गया जिसको बोला गया partnership for action on green economy. तो आंसर क्या हुआ इस बेस पर आप लोगों का? आंसर हो गया इस तरीके के बी। तो पी ए जी डायरेक्ट बी लिखकर आप लोगों से पूछा जा सकता है कि किससे रिलेटेड है, तो ये रिलेटेड है ग्रीन इकोनॉमी से। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है, यहाँ पर बात की जा रही है थ्री डी प्रिंटिंग के बारे में। थ्री डी प्रिंटिंग एक नई तरीके की टेक्नोलॉजी है जिसमें अलग अलग तरीके के आइटम आप लोग बड़ी ही जल्दी बना सकते हैं, उस तरीके का मटेरियल अगर उसके अंदर डाला जाए तो। मैन्युफैक्चर करने के लिए यहाँ पर बायोनिक ईयर, यानी कि यहाँ पर अभी रिसेंटली जो कान भी बनाया गया, अगर किसी का कान कट जाता है किसी तरीके से तो उसमें नया कान उसका लगाया जा सकता है, इसके ऊपर फोकस दिया गया। ऑटोमेटिव इंडस्ट्री में इसको यूज किया जाता है। दूसरा बोला है रिकंस्ट्रक्शन जो सर्जरीज होती है उनमें भी इसका यूज किया जाता है। तो आंसर क्या हो गया इसका? आंसर हो गया इसका सी, यानी कि सब में ये यूज किया जाता है। ये भी रिसेंटली क्वेश्चन पूछा गया। अलग अलग तरीके से इसको आप लोग हर एक लेवल पर यूज कर सकते हैं। इसको एक तरीके से ब्रिज माना जा रहा है इसको, डिजिटल इंफॉर्मेशन और फिजिकल मटेरियल, यानी कि डिजिटल इंफॉर्मेशन को फिजिकल मटेरियल में कन्वर्ट करने का जो ब्रिज है वो है थ्री डी प्रिंटिंग। इस तरीके से डायरेक्ट इंफॉर्मेशन आप लोग इसको देखते हैं। तो अलग अलग एरिया में यहाँ पर इसको यूज आज की डेट में किया जा रहा है। तो मैक्सिमम जो काम है इसकी वजह से आराम से कंप्लीट किए जा रहे हैं। तो आंसर यहाँ पर सी हो गया। prelims 2018 में क्वेश्चन पूछा गया। आगे चलता हूं, नेक्स्ट यहाँ पर ये टेक्निकल टर्म है जो न्यूज में थी यहाँ पर रिसेंटली, इसके ऊपर क्वेश्चन भी बना। ये है प्रोसोपिस जूलीफ्लोरा, ये मेंशन की गई न्यूज में, आखिर ये क्या था? तो ये आप लोगों के सामने ऑप्शन है यहाँ पर। तो आप लोगों के यहाँ पर जो आंसर है एक बार उसके ऊपर आप लोग नजर डालिए। यहाँ पर ये एक तरीका पेड़ है जो यहाँ पर आप लोग इसको पिक्चर में देखते हैं, किक्कर का पेड़ भी इसको बोला जाता है, या फिर प्रोसोफ, प्रोसोफिस प्लीफ्रोला ये भी आप लोग इसको बोल सकते हैं, यानी कि दोनों ही इसी के नाम है। ये दिल्ली में जो लाया गया था मैक्सिको से, ये ब्रिटिश गवर्नमेंट के द्वारा यहाँ पर काफी सेंचुरी एगो ये लाया गया था, यानी कि लगभग वन सेंचुरी पहले यहाँ पर जब ब्रिटिश हमारी कंट्री में हुआ करते थे। ये काफी खतरनाक पेड़ है एक तरीके से, एक तो बायोडाइवर्सिटी काफी कम कर देता है, इसी के साथ में इसकी डीप रूट जो होती हैं वो जमीन के अंदर से ग्राउंड वाटर को काफी सोखती हैं, इसीलिए इसे मोस्ट हेटेड ट्री भी हमारी कंट्री में बोला जाता है। तो ये कौन सा ऑप्शन हो गया इसका? इसका ऑप्शन हो गया बी, यानी कि ये रिड्यूस करता है बायोडाइवर्सिटी इन द एरिया जहां पर ये बढ़ता है। तो काफी खतरनाक पेड़ है, खुद तो यहाँ पर कंडीशन खराब की कि उन्होंने पेड़ पौधे भी ऐसे लाए जो कि उन्हीं के जैसे थे यहाँ पर, <laughs> ठीक है। तो ये आइडिया रखिएगा हल्का सा, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आप लोगों के सामने, ये बात की जा रही है नॉर्थ कोरिया के बारे में। नॉर्थ कोरिया का बॉर्डर किस किस कंट्री से टच करता है, तो ये है क्वेश्चन आप लोगों के सामने। तो बोला जा रहा है चाइना, रसिया और साउथ कोरिया। तो एक बार आप लोग मैप निहार लीजिए, आप लोग अपने आप समझ जाएंगे। ये हो गया यहाँ पर नॉर्थ कोरिया, और यहाँ पर हो गया साउथ कोरिया, तो इसके साथ में टच करता है। ये हो गया चाइना और रशिया के साथ में थोड़ा सा पोर्शन इसका टच करता है। रीजन काफी न्यूज में था ये, यूएसए के जो प्रेसिडेंट है डोनाल्ड ट्रंप और किम, जहां पर किम जोंग उन जो नॉर्थ कोरिया के लीडर है उनकी मीटिंग हुई। साउथ कोरिया के साथ में भी रिलेशन अच्छे करने की बात की जा रही है और चाइना भी काफी संलिप्त संलिप्त बीच में पाया जा रहा है। तो इसलिए क्वेश्चन आप लोगों से बन सकता है यहाँ पर और पूछा भी गया है ये। तो आंसर यहाँ पर इसका सी हो गया, यानी कि तीनों ही बॉर्डर टच करते हैं। तो ये था टोटल आज का डिस्कशन। आई होप कि आप लोगों को लेक्चर पसंद आया होगा। अगर पसंद आता है तो लाइक करना मत भूला कीजिए, अगर पसंद नहीं आता है तो डिसलाइक करने का भी पूरा हक है। लेक्चर की PDF आप लोग टेलीग्राम या फिर टेलीग्राम से या फिर आप लोगों के नीचे लिंक मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहां से जाकर आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं। इसी के अलावा आप लोग फॉलो कर सकते हैं फेसबुक, इंस्टाग्राम, ट्विटर या फिर यहाँ पर एक और है veer talyan के नाम से यूट्यूब चैनल, जो कि अगर यहाँ पर कोई वीडियो अपलोड करने में प्रॉब्लम होती है तो यहाँ पर भी वीडियो अपलोड कर दी जाती है। तो ये तमाम चीजें हैं जो आप लोग मेरे साथ में कनेक्ट रह सकते हैं। इसी के साथ में आसपास सफाई रखिए, पानी और पेड़ पौधों को सेव कीजिए, पॉलिथीन और प्लास्टिक वगैरह बिल्कुल यूज नहीं करना है। इसके बाद में आप लोगों का होगा the hindu न्यूज़पेपर का डिस्कशन, जो कि आप लोगों को एंजॉय करना है। तो मिलता हूं नेक्स्ट लेक्चर में। बड़ों को नमस्ते, छोटों को प्यार, छोटी सी लाइफ एंजॉय करो यार। तब तक के लिए जय हिंद।